Maa Ki Baatein, सरयूबाला देवी से वार्तालाप। माँ के घुटनों का वात काफी बढ़ गया है। कल एक भक्त के दो लड़कों ने बिजली की बैटरी लगाई थी, उससे थोड़ा आराम है। आज भी वे दो लड़के आए हैं। छोटी मामी कह रही है, मेरा भी वात कल से बढ़ गया है, मैं भी वहां मशीन लगाऊंगी। माँ यह सुनकर हंसने लगी, बोली, लगाओ तो बेटा, उसे भी लगाओ। लड़कों ने जल्दी जल्दी अपने यंत्र आदि ठीक करके ज्यों ही मामी के पाँव में एक बार लगाया कि वे चित्कार कर उठी, अरे मर गई, पूरा शरीर झंझना रहा है, हटाओ हटाओ। सुनकर सभी हंसने लगे। वे तो सर्वसहा जननी नहीं है। तब छोटी मामी माँ से बोली, तुमने तो बताया नहीं कि ऐसा होगा। माँ, ठीक हो जाएगा, चिल्ला मत, थोड़ा सहन कर। इसके बाद मामी ने कहा, सचमुच ही तो लगता है थोड़ा कम हो रहा है। विलास महाराज आरती करने चले गए। बहू कह रही है, अच्छा, इसके नाम में तो कोई आनंद नहीं है। माँ हंसते हुए बोली, है क्यों नहीं जी, इसका नाम विश्वेश्वरानंद है। इसके बाद वे कहने लगी, एक का पुकारने का नाम कपिल था। अच्छा, तो उसके साथ भी क्या आनंद है, कपिलानंद है क्या? तभी सरला दीदी ने कमरे में प्रवेश किया। माँ, अच्छा, कपिल का क्या अर्थ है? सरला दीदी ने कहा, पता नहीं, लगता है बंदर होगा। मैं, यह क्या सरला दीदी, कपिल का नहीं बल्कि कपि का अर्थ बंदर होता है। इस पर सभी हंसने लगे। माँ, फिर एक का नाम भूमानंद है। अच्छा, इसका क्या अर्थ है? मैं, सो तो आप ही अच्छी तरह जानती होंगी माँ। माँ, नहीं नहीं, तुम लोग बोलो, थोड़ा सुनो। मैं, माँ, मैंने सुना है कि भूमा से तात्पर्य उसी अनंत सर्वव्यापी पुरुष से है। माँ यह बात सुनकर खुश हुई और मुंह दबाकर हंसने लगी। सचमुच ही माँ एक एक समय ऐसा भाव व्यक्त करती हैं मानो वे एक छोटी सी बच्ची हो, कुछ भी नहीं जानती। फिर अन्य समय देखा है कि जटिल आध्यात्मिक तत्वों की कैसी व्याख्या करती जा रही हैं। वहां मनुष्य की किताबी विद्या पूरी नहीं पड़ती, उस समय उनका एक अलग भाव रहता है, मानो सब कुछ समझ रही हो। माँ ने कहा, और कपिल का अर्थ क्या हुआ? माँ इसे सुनना ही चाहती हैं। मैं, क्या जानूं माँ, कपिल नाम के तो सांख्य दर्शन के प्रणेता एक मुनि थे, फिर कपिल रंग भी है। उन लोगों ने किस अर्थ से नाम रखा है मैं क्या जानूं। उसी शब्द के हो सकता है और भी अर्थ हो, पर मुझे याद नहीं आ रहे हैं। कल मैं शब्दकोश देखकर आऊंगी।
उसी काल में एक दिन संध्या को गई थी। एक संन्यासी माँ को प्रणाम करने आए और बोले, माँ बीच बीच में प्राणों में इतनी अशांति क्यों आ जाती है? क्यों सारे समय आपका चिंतन लेकर नहीं रह पाता? मन में बेकार की बातें क्यों आ पड़ती है? माँ छोटी मोटी बहुत सी चीज़ें तो चाहते ही मिल जाती हैं। मिली भी हैं। आपको क्या कभी प्राप्त नहीं कर सकूँगा? आजकल दर्शन आदि भी विशेष कुछ नहीं होते। आपकी ही उपलब्धि नहीं कर सका तो फिर जीवित रहकर ही क्या लाभ? शरीर का चले जाना ही अच्छा है। माँ, यह क्या बेटा? ऐसी बात भी क्या कभी सोचनी चाहिए? दर्शन क्या रोज रोज होते हैं? ठाकुर कहा करते थे, कटिया डालकर बैठने से क्या हर रोज रोहू मछली पकड़ में आती है? तरह तरह के चारे आदि लेकर एकाग्रता के साथ बैठने पर किसी दिन संभव है कोई रोहू मछली पकड़ में आ जाए। हो सकता है किसी दिन पकड़ में न भी आए। इसी कारण बैठना नहीं बंद करते। अपना जप बढ़ा दो। योगिन माँ हाँ नाम ब्रह्म है। प्रारंभ में मन के स्थिर न होने पर भी वह होगा अवश्य। संन्यासी ने पूछा, कितनी संख्या में जप करूँ? आप बता दीजिए माँ, इससे हो सकता है मन में एकाग्रता आ जाए। माँ अच्छा प्रतिदिन दस हज़ार जप करो, दस बीस हज़ार जितना भी हो सके। संन्यासी, माँ, एक दिन वहाँ मंदिर में पड़ा रो रहा था। उसी समय कि आप सिर के पास खड़ी होकर कह रही हैं, तू क्या चाहता है? मैंने कहा, माँ, मैं आपकी कृपा चाहता हूँ, जैसी कि आपने सुरथ पर की थी। उसके बाद फिर कहा, नहीं माँ, वहाँ तो दुर्गा रूप में था। मैं उस रूप में नहीं, इसी रूप में चाहता हूँ। आप थोड़ा हंसकर चली गई। इस पर मन और भी व्याकुल हो गया। कुछ भी अच्छा नहीं लगता। मन में आया कि जब उन्हें प्राप्त नहीं कर सका तो फिर जीवित ही क्यों रहूँ? माँ, क्यों? जितना भी मिला है उसी को पकड़े क्यों नहीं रहते? मन में सोचना कि और कोई भले ही ना हो, मेरी एक माँ है। ठाकुर कह गए हैं ना कि यहाँ के सभी अंतिम दिन दर्शन पाएँगे ही। दर्शन देकर वे उन्हें संग ले जाएँगे। संन्यासी, जिनके यहाँ था वे गृहस्थ खूब भक्त हैं। उनकी पत्नी एक बड़े आदमी की पुत्री है, खूब खर्च करती है, अच्छा खाने पीने को बड़ा अनुरोध करती है। माँ, उसे बेकार ही अधिक खर्च करने से मना करना। भक्त गृहस्थ के पास रुपए रहे तो साधुओं के कितने काम आते हैं। उन्हीं के रुपयों से तो साधु लोग वर्षा काल में एक स्थान पर बैठकर चातुर्मास कर सकते हैं।
उस समय तो साधुओं को भ्रमण करते हुए भिक्षा की सुविधा नहीं रहती। संन्यासी प्रणाम करके नीचे गए।